प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आपने साबिक़ जमात में देखा कि कुछ कुदरती और मसनूई रंगीन महलूल तेज़ाबी और असासी महलूलों में दो मुख्तलिफ़ रंग ज़ाहिर करते हैं और इसे रंगीन महलूल का तेज़ाब असास मज़हर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। महलूल की तेज़ाबियत और असासियत की पैमाइश के लिए पीएच पैमाइशी तरीके का इस्तेमाल किया जाता है। इनके महलूलों का पीएच ज़ीरो से चौदह के दरमियान तब्दील होता है। आइए अब हम देखेंगे कि तेज़ाब और इसकी फ़ौलियत किसे कहते हैं, जिसमें हमारा पहला पॉइंट है अमल तादिल। अमल तादिल किसे कहते हैं, देखते हैं। जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड में मुनासिब सोडियम हाइड्रोक्साइड की आमेज़िश होती है, तब हासिल शुदा आबी महलूल में सिर्फ सोडियम आयन और क्लोरीन आयन यानी सोडियम क्लोराइड नमक मुनहिल के तौर पर पानी में होते हैं। तब हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन का वाहिद ज़रिया पानी की तहलील होता है, इसलिए इस अमल को तादिली अमल कहते हैं। तादिली अमल को दर्ज ज़ैल मसावत के ज़रिए ज़ाहिर कर सकते हैं। एच सी एल जमा एन ए ओ एच नतीजे में एन ए सी एल जमा एच टू ओ, यानी तेज़ाब और असास के दरमियान कीमियाई तामुल के नतीजे में नमक और पानी तैयार होता है। अब हम देखेंगे कि धातुओं का तेज़ाबों के साथ तामुल कैसे होता है। धातुओं के साथ होने वाली तेज़ाबों की फौलियत, तेज़ाब के इर्तिकाज़ की शिद्दत, दर्ज हरारत और धातुओं की आमलियत के ज़रिए तय होती है। आम दर्ज हरारत पर कवी तेज़ाब के हल्काया महलूलों का औसत आमिल धातुओं के साथ तामुल करना आसान होता है। दर्ज ज़ैल मसावत को देखिए। धातु और हल्काया तेज़ाब के दरमियान कीमियाई तामुल के नतीजे में नमक और पानी तैयार होता है। आइए अब हम धातुओं के ऑक्साइड का तेज़ाबों के साथ कैसे तामुल का होता है देखते हैं। जब हम धातुओं के ऑक्साइड का तेज़ाबों के साथ तामुल करते हैं तो नतीजे में नमक और पानी तैयार होते हैं।
धातु ऑक्साइड और हल्काया नमक के दरमियान कीमियाई तामुल के नतीजे में नमक और पानी तैयार होता है, इस मसावत से ज़ाहिर होता है। इसी तरह अधाती ऑक्साइड का असास के साथ तामुल देखते हैं। अधाती ऑक्साइड के साथ असास के कीमियाई अमल से पानी और नमक जैसे मुरक्कबात बनते हैं, इसलिए अधाती ऑक्साइड तेज़ाबी होते हैं और कभी-कभी अधाती ऑक्साइड तेज़ाब की मिसाल भी तसव्वुर की जाती है। दर्ज ज़ैल मसावत को गौर से देखिए कि अधाती ऑक्साइड और हल्काया नमक के दरमियान कीमियाई तामुल के नतीजे में नमक और पानी तैयार होता है, लेकिन जब तेज़ाब की धातुओं के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ अमल होता है तो गैस तैयार होती है। इसे हम मिसाल के ज़रिए देखते हैं। चूने का पानी जमा कार्बन डाइऑक्साइड नतीजे में रसूब और पानी तैयार होता है, यानी चूने के पानी का कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कीमियाई तामुल होता है और नतीजे में रसूब और पानी तैयार होता है।